हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी। मैं विक्रम और आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम यहां से पढ़ने वाले हैं आवर्त सारणी के वर्गीकरण से संबंधित किन किन वैज्ञानिकों का हाथ है इसके पीछे, उन सारे वैज्ञानिकों के बारे में आज यहां से क्रम से पढ़ने वाले हैं। और इसके पिछले वीडियो में कुछ आवर्त सारणी की बेसिक जो बातें हैं थी उनको हमने यहाँ से डिस्कस किया था और वो आप लोग जान ही चुके होंगे। इसके परमाणु क्रमांक से संबंधित बातें की थी कि हमें एग्जाम में कुछ परमाणु क्रमांक से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाते हैं, वो किस प्रकार से परीक्षाओं में हमें दिए जाते हैं, तो उनके आधार पर हमने यहाँ से प्रैक्टिस कर ही ली थी और जाना था कि जैसे एक से तीस तक के अंडर जितने भी तत्व आते हैं उनका परमाणु क्रमांक, उनका प्रतीक चिन्ह और उनका नाम, हम इस प्रकार की सारी बातों को यहाँ से जाना था। जैसे कि आपने अब तक पढ़ लिया है इसके परमाणु क्रमांक से संबंधित बातें, यानी कि जो विशेष जो तत्व होते हैं उनके परमाणु क्रमांक के बारे में आप लोगों ने यहाँ से जाना है और उनका नाम भी आप लोग जान चुके हैं। जैसे कि यदि हम यहां से बात करें, हाइड्रोजन एक नंबर पे होता है, फिर कौन होगा, हीलियम, फिर होता है lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulphur, chlorine, argon, potassium, calcium, scandium, titanium, vanadium, chromium, manganese, iron, cobalt, nickel, copper, zinc. ये तो दोस्तों हमें तीस तक याद करना ही करना था, इसमें तो कोई आपको मुस-, मुश्किल का सामना करना ही नहीं पड़ा होगा। इसके अलावा कुछ विशेष तत्व और थे, उनके बारे में हमने और यहां से जान लिया था कि जैसे कि चालीस तक यदि आप याद करना चाहो तो ऐसे याद कर सकते हैं, gallium, germanium, arsenic, cerium, bromine और क्रिप्टॉन। इसके बाद रुबिडियम, स्ट्रोंशियम, यंट्रियम और जर्कोनियम, ये चालीस हो गए। चालीस के अलावा मैंने आपको बताया था चांदी, चांदी का परमाणु क्रमांक दोस्त होता है कितना, सैंतालीस होता है, प्रतीक चिन्ह आपको दिख ही रहा होगा, एजी होता है। इसके अलावा हमने यहां से बात की थी किसकी, टिन की बात की थी कि जो टिन जो एस एन जिसका प्रतीक चिन्ह होता है और इसका परमाणु क्रमांक कितना होता है, पचास होता है। इस प्रकार की कुछ इंपॉर्टेंट जो परमाणु क्रमांक थे उनका प्रतीक चिन्ह, ऐसी बातें हमने यहां से पढ़ ही ली थी। और आप भी उन चीजों को यदि रिवाइज किए होंगे पीडीएफ से तो वो आप, आप लोगों के दिल दिमाग और जहन में वो बातें पहुंच ही चुकी होंगी। चलिए दोस्तों आज हम यहां से बात करेंगे इस आवर्त सारणी के वर्गीकरण की बात करेंगे। वर्गीकरण से पहले आपको बता दूं कि आज हम आवर्त सारणी में यदि टोटल तत्वों को देखें तो कितने तत्व हैं, एक सौ अठारह तत्व हैं। तो पहली बात तो आप लोगों को यह ध्यान में रखना होगा यहां से कि आवर्त सारणी में कुल तत्वों की संख्या कितनी है, एक सौ अठारह है। कितनी है, एक सौ अठारह है। आवर्त सारणी में कुल तत्वों की संख्या, आवर्त सारणी में, आवर्त सारणी में कुल तत्वों की संख्या कुल तत्वों की संख्या 118 है। यदि अब आगामी एग्जाम में कुछ इस प्रकार की बातें पूछी जाती हैं तो वो आप लोग बता सकते हैं कि आवर्त सारणी में आज जिस आवर्त सारणी को हम लोग देखते हैं उस आवर्त सारणी में टोटल तत्वों की संख्या कितनी है दोस्त? टोटल तत्वों की संख्या है कितनी? 118 है। और यदि इन 118 तत्वों के वर्गीकरण की यदि हिस्ट्री के बारे में हम लोग जानें कि 118 जो तत्व हैं इनका वर्गीकरण किस किस व्यक्तियों ने किया था, तो सबसे पहले बात करेंगे दोस्तों तत्व की। तो सबसे पहले जो तत्व मैं आपको यहाँ बार बार बता रहा हूं कि तत्व होता क्या है, फिर बात करेंगे तत्वों के वर्गीकरण से जुड़े हुए जो वैज्ञानिक हैं उनके बारे में जानेंगे। तत्व कहते हैं वह पदार्थ जिसका निर्माण एक ही प्रकार के परमाणु से होता है उसे हम लोग कहते हैं क्या? तत्व कहते हैं। और जितने भी हम आवर्त सारणी में यहां से फोटोएं देखते हैं ये सारे के सारे क्या होते हैं? तत्व होते हैं। इनको तत्व क्यों कहते हैं? क्योंकि ये जो पदार्थ होते हैं हमारे पास इन सभी का निर्माण एक जैसे परमाणुओं से होता है। जैसे बात करें हम हाइड्रोजन की, तो हाइड्रोजन जो तत्व है इसका निर्माण हाइड्रोजन के तत्वों से, हाइड्रोजन के जो परमाणु हैं उन्हीं से मिलकर हुआ होगा, तब जाके हम लोग इसे क्या कह रहे हैं, हम लोग इसे तत्व कह रहे हैं। तो एक बात तो आपको यहां से पता चल ही चुकी होगी तत्वों के बारे में कि वह शुद्ध पदार्थ, वह शुद्ध पदार्थ, वह शुद्ध पदार्थ, वह शुद्ध पदार्थ जिसका निर्माण, जिसका निर्माण एक जैसे, जिसका निर्माण, जिसका निर्माण एक जैसे परमाणुओं से होता है, एक जैसे परमाणुओं से होता है, उसे तत्व कहा जाता है, उसे तत्व कहा जाता है। क्या कहा जाता है? तत्व कहा जाता है। तो ये तो रही किसकी बात, तत्व की बात रही। यदि तत्वों के बारे में कई, क्योंकि आपको ये परिभाषा इस कारण बताइए क्योंकि कई बार आपको दिए जाते हैं ऑप्शनों में कि निम्नलिखित में से शुद्ध पदार्थ कौन सा है, तो जो आवर्त सारणी के जितने भी तत्व होते हैं सारे के सारे शुद्ध होते हैं क्योंकि इसमें अन्य किसी चीजों का मिश्रण नहीं होता है। और तत्वों के बारे में पूछा जाए तो तत्व किसे कहते हैं? जिसका निर्माण एक जैसे परमाणु से ही होता है उसे हम कहते हैं क्या? तत्व कहते हैं। तो मेरे दोस्त आप जान पाए होंगे तत्वों की परिभाषा। अब बात करते हैं आवर्त सारणी के वर्गीकरण की, कि आवर्त सारणी का वर्गीकरण के पीछे किन किन वैज्ञानिकों का हाथ होता है। आवर्त सारणी का, आवर्त सारणी का वर्गीकरण, यदि आवर्त सारणी के वर्गीकरण की सबसे पहले बात करें हम, तो इस आवर्त सारणी में जो तत्व होते हैं ना, इन तत्वों का वर्गीकरण सबसे पहले जिस वैज्ञानिक ने किया था वो था दोस्तों कौन? लेवासियर था। कौन था? लेवोसियर था या लेवोजियर था। इन्हें इसी लेवोसियन ने इसी लेवोजियर ने तत्वों का सबसे पहले वर्गीकरण किया था। लेकिन तत्वों का वर्गीकरण किस रूप में किया था, आवर्त सारणी के बारे में भी हम बात नहीं कर रहे हैं, ये तो जनरली हमें इस तत्वों के बारे में पढ़ा कि जो तत्व होते हैं इन तत्वों का वर्गीकरण, तत्वों का वर्गीकरण। यदि तत्वों के वर्गीकरण के बारे में जाने तो तत्वों के वर्गीकरण के बारे में सबसे पहले हमने पढ़ा किस वैज्ञानिक का नाम, लेवोजियर का नाम पढ़ा। अब बात रही ये कि सर ये जो लेवोजियर है, ये जो लेवोजियर है, इस लेवोजियर को और हम कहाँ पढ़े थे? इस लेवोजियर को हम पढ़े थे रसायन विज्ञान का बापू कहते हैं इसको, यानी कि फादर ऑफ केमिस्ट्री किसे कहते हैं? इसी लेवोजियर को कहते हैं। और इस लेवोजियर ने जो तत्व हमारे पास प्रेजेंट रहते हैं इन तत्वों को दो रूपों में डिवाइड किया, दो भागों में इसको क्या किया, विभाजित किया, जिसमें एक को तो क्या कहा, धातु कहा, क्या कहा, धातु, दूसरे को क्या कहा, अधातु कहा। जो इसे लेवोसियर के समय जो तत्व उपस्थित थे उनको दो भागों में डिवाइड किया, तत्व और ओ सॉरी धातु और अधातु के रूप में। अब बात रही इस लेवोजियर ने धातु पता है किसको कॉल किया था? इसने ऐसे कहा था कि वे तत्व जो इलेक्ट्रॉन डोनेट करते हैं, इलेक्ट्रॉन त्यागते हैं, उसे तो कहते हैं क्या, धातु। ये तो क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन त्यागते हैं। क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन त्यागते हैं। बात रही किसकी, अधातु की। और अधातु जो होते हैं ये वे तत्व होते हैं जो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करते हैं, इलेक्ट्रॉन का ग्रहण करते हैं। इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करने वाले होते हैं कौन, अधातु, और इलेक्ट्रॉन को त्यागने वाले होते हैं कौन, धातु होते हैं। तो ये लेवोसियर को भी आप लोगों ने ऐसे जाना होगा, जहां आप अपनी नोटबुक में इस प्रकार की चीजों को अरेंज कर रहे होंगे वहीं लिख लीजिएगा कि रसायन विज्ञान का पिता किसे कहते हैं, फादर ऑफ केमिस्ट्री किसे कहते हैं, लेवोसियर को कहते हैं। किसको कहते हैं, लेवोसियर को कहते हैं। अब बात करते हैं जो आवर्त सारणी आज हम लोग देखते हैं उसके पीछे चार वैज्ञानिकों को यहां से हम पढ़ेंगे, और इन चार वैज्ञानिकों का जैसे मैंने आपको यहां से क्रम बताया है उसी क्रम में इन चारों वैज्ञानिकों का आप लोग नाम याद रखें। सबसे पहले सबसे पहले जो वैज्ञानिक आया था इसके वर्गीकरण में वो आया था डोबेराइनर। कौन सा आया था दोस्त? डोबेराइनर, डोबेराइनर। और इस डोबेराइनर के बाद आया था कौन सा? न्यूलैंड। कौन आया था? न्यूलैंड। न्यूलैंड के बाद आया था कौन? मेंडलीफ। कौन आया था? मेंडलीफ। और सबसे लास्ट में आया था कौन? मोसले आया था। कौन आया था? मोसले। देखो आपको पिछली परीक्षाओं की यदि हम बात करें तो पिछली परीक्षाओं में यहां से विभिन्न प्रकार के आपको क्वेश्चन किए गए थे कि सबसे पहले आवर्त सारणी का वर्गीकरण किसने प्रारंभ किया, कौन वर्गी, कौन आवर्त सारणी के वर्गीकरण के पीछे किसका हाथ होता है, निम्नलिखित में से कौन आवर्त सारणी में जो तत्व होते हैं इनका वर्गीकरण करने वाला वैज्ञानिक है या नहीं है। तो ये चार वैज्ञानिक इंपॉर्टेंट हैं और क्रम भी इनका ऐसे ही हम पढ़ने वाले हैं यहाँ से, और इन चारों वैज्ञानिकों को ऐसे ही वन बाय वन करके यहाँ से जानने वाले हैं कि डोबेराइनर, न्यूलैंड, मेंडलीफ और कौन होता है मेंडलीफ, ये मोजले। हम सबसे पहले यहां से बात करेंगे किसकी दोस्त, डोबेराइनर की बात करेंगे कि डोबेराइनर ने क्या काम किया था, कैसा वर्गीकरण किया था, वो सारी बातें आज हम इस सेशन में देखने वाले हैं। जैसे कि बात की जाए किसकी, डोबेराइनर की। यदि डोबेराइनर की बातें की जाएं तो डोबेराइनर की पहली बात तो ये होती है दोस्त कि डोबेराइनर ने तत्वों का वर्गीकरण किस गुण के आधार पर चुना था या किस गुण के आधार पर उसने वर्गीकरण करना प्रारंभ किया था। तो मैंने आपको पहले बताया, इसके पिछले वीडियो में हमने बातें भी की थी। यदि आप आवर्त सारणी के सभी वीडियोस को क्रम से देखते हुए आ रहे होंगे तो उन सभी चीजों को आप जुड़ाव की चीजें जो हैं उनको समझ पाते होंगे। परमाणु क्रमांक, जैसे मैंने अब बताया आपको परमाणु क्रमांक, जैसे इसके पिछले वीडियोस में यदि आप कंटिन्यू होकर यहां तक आप मेरे साथ पहुंचे हैं तो जान पाए होंगे परमाणु क्रमांक क्या होता है और किसी भी तत्व का परमाणु द्रव्यमान क्या होता है। तो इस डोबेराइनर ने जो तत्वों का वर्गीकरण किया था, ये वर्गीकरण करने के लिए जो गुण चुना था वो चुना था कौन सा, परमाणु द्रव्यमान चुना था। तो इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसका कि डोबेराइनर ने तत्वों का वर्गीकरण किस गुण के आधार पर किया था। इस डोबेराइनर ने अपना वर्गीकरण जब 18 सन लगभग 1800 जब 18 थी उस समय तत्वों की संख्या कितनी थी, बावन थी। और इन बावन तत्वों के वर्गीकरण के लिए इस डोबेराइनर ने जो गुण चुना था वो था परमाणु द्रव्यमान। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात तो ये निकल के आती है यहां से कि डोबेराइनर ने तत्वों का वर्गीकरण, डोबेराइनर ने तत्वों का वर्गीकरण, डोबेराइनर ने तत्वों का वर्गीकरण परमाणु द्रव्यमान कर, परमाणु द्रव्यमान के, परमाणु द्रव्यमान के आधार पर किया। किसके आधार पर किया? परमाणु द्रव्यमान के आधार पर किया, परमाणु द्रव्यमान के आधार पर किया। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पिछली जो रेलवे के जो पेपर लगे थे उनमें आपको बहुत सी पेपरों में आपको पूछा गया था कि परमाणु द्रव्यमान के आधार पर वर्गीकरण करने वाला पहला वैज्ञानिक कौन था तत्वों का, वो था दोस्तों कौन, डोबेराइनर था। और इस डोबेराइनर ने एक नियम प्रस्तुत किया था, वो नियम था त्रिक का नियम। कौन सा नियम था? त्रिक का नियम था। तो सबसे पहले हम जानेंगे त्रिक का नियम क्या होता है। सबसे पहले तो ऐसे लिखते हैं, डोबेराइनर ने कौन सा नियम दिया था? डोबेराइनर ने त्रिक का नियम प्रस्तुत किया था। कौन सा नियम? त्रिक का नियम प्रस्तुत किया था।
त्रिक का नियम प्रस्तुत किया था, प्रस्तुत किया था। अब बात यह रही कि त्रिक का नियम था क्या। इस त्रिक के नियम से पहले हम जानेंगे, देखो एक चीज को और यहां से हम पढ़ने वाले हैं कि डोबेराइनर ने जो परमाणु द्रव्यमान के आधार पर तत्वों का जो वर्गीकरण कर रहा था, इस वर्गीकरण में डोबेराइनर ने तीन तीन तत्वों का समूह बनाया। सर तीन तीन तत्वों का समूह कैसे? इस प्रकार से तीन तीन तत्वों का समूह बनाया। जैसे हमारे पास इन तीनों डब्बों में तीन कोई तत्व थे, जैसे मान लो ये कोई ए तत्व था, ये बी था और ये सी था। इन तीनों को परमाणु द्रव्यमान के आधार पर वर्गीकृत किया। और ये जो तीन तीन तत्वों का जोड़ा बना रहा था कौन? डोबेराइनर। इस तीन तीन तत्वों के जोड़े को हम लोग कह रहे थे क्या? त्रिक कह रहे थे। क्या कह रहे थे? त्रिक कहा जाता है। इन तीन तत्वों के जोड़े को, इन तीन तत्वों के समूह को, तीन तत्वों के समूह को, तीन तत्वों के समूह को त्रिक कहा जाता है, त्रिक कहा जाता है। क्या कहा जाता है? त्रिक, या इसी को कहा जाता है दोस्तों क्या? ट्रायड कहा जाता है। क्या कहा जाता है? ट्रायड कहा जाता है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जो डोबेराइनर के द्वारा जो तीन तीन तत्वों का जो समूह बनाया जा रहा था, इस समूह को क्या कहा जा रहा था? त्रिक, या इसे का, क्या कहा जा रहा था? ट्रायड कहा जा रहा था। अब बात करेंगे जो डोबेराइनर ने जो त्रिक का नियम दिया था, इस त्रिक का, त्रिक के नियम का मसला एक्चुअल में था क्या? ये तीन तीन जो त्रिक बना रहा था इसको क्या कहा, कहा जा रहा था? ट्राइड कहा जा रहा था। अब बात कर लेते हैं त्रिक के नियम की। अब त्रिक के नियम में क्या था? जो इस डोबेराइनर ने इस प्रकार से जो तीन तीन तत्वों का जोड़ा बना रहा था, जिसमें केवल और केवल कितने तत्व थे? तीन तत्व, ए, बी और सी तत्व थे। इस डोबेराइनर ने अपने त्रिक के नियम में यह कहा कि इस पहले तत्व का परमाणु द्रव्यमान और दूसरी से जो तीसरा है, इस तीसरे तत्व के परमाणु द्रव्यमान को जोड़कर यदि उसमें हम दो का भाग लगा दें तो बीच वाले का द्रव्यमान आ जाएगा। यही त्रिक का नियम था। त्रिक का नियम मतलब एक का परमाणु द्रव्यमान माना हमने क्या है, एम ए है, और ये जो सी है, इस सी का परमाणु द्रव्यमान यदि हम माने तो सी का परमाणु द्रव्यमान था कौन, कितना था, एम सी था। क्या था, एम सी था। यदि इन दोनों में हमने दो का भाग लगाया या औसत निकाला इन दोनों का, तो इन दोनों का औसत निकालने पर जो द्रव्यमान आ रहा था वो किसका द्रव्यमान आ रहा था, बी का द्रव्यमान आ रहा था। मतलब जो हमारे पास जो त्रिक का नियम था, ये त्रिक का नियम ये था कि पहले तत्व का परमाणु द्रव्यमान और तीसरे तत्व के परमाणु द्रव्यमान को औसत का, यदि इन दोनों का औसत हम निकालेंगे परमाणु द्रव्यमान का, तो बीच वाला जो तत्व होता है इसका द्रव्यमान, वो जो प्राप्त हुआ है वो द्रव्यमान किसका द्रव्यमान होता है, बीच वाले तत्व का द्रव्यमान होता है। और यही त्रिक का नियम था। तो आपको इसको किसी भी प्रकार से अब परीक्षा में मेंशन करके आप लोगों को दिया जा सकता है, तो वो आप समझ ही चुके होंगे त्रिक का नियम था क्या, ठीक है ना। चलिए तो इसको हिंदी में भी लिख देता हूं कि त्रिक के नियम के अनुसार।
त्रिक के नियम के अनुसार, त्रिक के नियम के अनुसार पहला तत्व का परमाणु द्रव्यमान, पहला तत्व का परमाणु द्रव्यमान, पहले तत्व का परमाणु द्रव्यमान व तीसरे तत्व का परमाणु द्रव्यमान, तीसरे तत्व के परमाणु द्रव्यमान के परमाणु द्रव्यमान का औसत, जो हमारे पास जो औसत आ रहा था वो औसत दूसरे तत्व का परमाणु द्रव्यमान होता है, दूसरे तत्व का परमाणु द्रव्यमान होता है। क्या होता है दोस्त? दूसरे तत्व का परमाणु द्रव्यमान होता है। तो ये इसका नियम हो ही चुका है, इसको हम अब यहां से समझ ही चुके होंगे। यदि आपने पैनी निगाहों के साथ इस पूरे सफर को तय करना शुरू कर ही दिया है तो आप लोग इन चीजों को समझ पा रहे होंगे कि मैंने यहाँ से आपको क्या बताने का प्रयास किया है। जब हमारे पास जो तीन तीन तत्वों का जो समूह आ रहा था, डोबेराइनर ने जो तीन तीन तत्वों का समय बना रहा था, इस तीन तीन तत्वों के समय को क्या कह रहा था? त्रिक कहा जाता है। इसी को क्या कहा जाता है? ट्राइड कहा जाता है। क्या कहा जाता है? त्रिक या ट्राइड कहा जाता है। और ये नियम जो त्रिक का नियम दिया था, इस त्रिक के नियम में था क्या? पहले का परमाणु द्रव्यमान और तीसरे का परमाणु द्रव्यमान का यदि हम औसत निकालते हैं तो हमारे पास दूसरे तत्व का परमाणु द्रव्यमान आता है। तो इस प्रकार ये कौन सा नियम था? त्रिक का नियम था। और इसी के साथ एक इंपॉर्टेंट बात और ये है कि डोबेराइनर जो है, इस डोबेराइनर ने अपनी लाइफ में केवल और केवल इस प्रकार के जो तीन तीन समूह थे वो केवल और केवल तीन ही बना पाया, इस कारण ये असफल हो रहा था। तो परीक्षा में यहां से क्वेश्चन हमें किए जाते हैं कि डोबेराइनर के द्वारा जो त्रिक बनाए जा रहे थे कुल कितने बनाए थे? तीन त्रिक बनाए थे डोबेराइनर के द्वारा। डोबेराइनर के द्वारा, डोबेराइनर के द्वारा कुल कुल तीन त्रिक बनाए गए थे, तीन त्रिक बनाए गए थे, बनाए गए थे। अब वो तीन त्रिक कौन कौन से थे? पहला त्रिक की यदि हम बात करें यहां से तो पहला तो था देखो ये वाला, इस प्रकार से, और इसमें कौन कौन से तत्व थे उन तत्वों की भी बात कर लेते हैं। पहला तो ये हो गया। दूसरा हम यहां से बना लेते हैं कि दूसरा त्रिक कौन सा होगा, दूसरा ये वाला होगा। और तीसरा जो है उस तीसरे को हम यहां से लिख लेते हैं, ये वाला।
इस प्रकार से तीन, केवल और केवल तीन ही त्रिक बना पाया था अपनी लाइफ में कौन? डोबेराइनर। अब बात यहां से ये आ गई हमारे पास कि इन तीन तीन जो जोड़ा बना रहा था, इस जोड़े में कौन कौन से तत्व होते हैं, तो वो तत्व इंपॉर्टेंट होते हैं। पिछले जो पेपर यदि देखें हम तो उनमें यहीं से क्वेश्चन पूछे गए हैं कि डोबेराइनर का जो त्रिक का नियम था, इस त्रिक के नियम में जो ट्राइड बनाए जा रहे थे उनमें कौन सा तत्व शामिल होता है, कौन सा तत्व शामिल नहीं होता है। तो चलिए आवर्त सारणी की तरफ मैं आपको वापस लेकर चलता हूं। ठीक, ये आवर्त सारणी थी। इस आवर्त सारणी में डोबेराइनर के द्वारा पहला जो त्रिक बन रहा था ना, वो त्रिक ये था, लिथियम, सोडियम और पोटेशियम। कौन सा था? लिथियम, सोडियम और पोटेशियम। इसमें से लिथियम का यदि परमाणु द्रव्यमान और इसका पोटेशियम का परमाणु द्रव्यमान जोड़ा जोड़कर उसमें दो का भाग दिया, दो का भाग देने पर जो परमाणु द्रव्यमान आ रहा था वो किसका आ रहा था? सोडियम का आ रहा था। तो डोबेराइनर के द्वारा बनाया गया जो पहला जो त्रिक या ट्राइड था वो तो कौन सा था? ये लिथियम, सोडियम और पोटेशियम वाला था। चलिए तो इसको लिख लेते हैं, कौन सा था? लिथियम, सोडियम और पोटेशियम वाला था। पहला तो कौन सा आ गया? लिथियम, सोडियम, पोटेशियम। अब देखो इसमें आपको कोई मुश्किलात नहीं होनी चाहिए कि मैंने आपके सामने यहाँ Li लिखा है तो ये क्या है, इसका परमाणु क्रमांक कितना है। कुछ इस प्रकार की बातें हमने पिछली क्लासों में जानी है, जिससे कि यदि आपने उन क्लासों में यदि कंटिन्यू पूरे धैर्य के साथ मेरे साथ आप लोग सफर किए होंगे, वो सारी बातें आप लोग समझ चुके होंगे। और यहाँ कोई आपके सामने अब कोई समस्या आई नहीं रही होगी कि लिथियम जो होता है, इस लिथियम का परमाणु क्रमांक कितना होता है, प्रतीक चिन्ह क्या है, सोडियम की बात करें इसका प्रतीक चिन्ह क्या है, कितना इसका परमाणु क्रमांक होता है, पोटेशियम की बात करें पोटेशियम का सिंबल क्या होता है और ये कितने नंबर पे आता है। कुछ इस प्रकार की चीजें भी आप लोग यहीं से ध्यान में रख सकते हैं। यदि आपने पिछली क्लासों में सफर किया है पूरा ध्यान के साथ यदि एंड तक, तो जान पाए होंगे लिथियम का परमाणु क्रमांक कितना होता है, पोटेशियम का परमाणु क्रमांक कितना होता है, सोडियम का कितना होता है। यदि बात करें लिथियम, लिथियम का परमाणु क्रमांक होता है कितना? तीन। सोडियम की बात करें तो सोडियम का परमाणु क्रमांक होता है कितना? ग्यारह होता है। कितना होता है? ग्यारह होता है। देखो आपको इनके परीक्षाओं में जब ये मान लो इनसे रिलेटिव कोई क्वेश्चन किया जाए तो प्रतीक चिन्ह भी आप लोगों को दिया जा सकता है या फिर आपको इनका नाम भी दिया जा सकता है। जैसे मैंने तो आपके सामने यहाँ लिथियम लिखा है, लेकिन परीक्षा में लिथियम नहीं आया, आपके सामने आया क्या? एल आई आया। तो ये एल आई आपको पहचानना आना चाहिए कि एल आई है क्या, ये किसको लिखा गया है एल आई, ठीक है ना। तो इस प्रकार की बातें आपको यहां से पता हो ही जानी चाहिए। आगामी एग्जाम में यदि आप बैठोगे तो इस प्रकार की चीजें यदि पूछी जाएंगी तो उनको आप आसान वे में ही वहां से बता सकते हैं। बात करें किसकी, पोटेशियम की, जो के जिसका सिंबल है, ये पोटेशियम आता है कितने नंबर पे? उन्नीस नंबर पे आता है। कितने नंबर पे आता है? परमाणु क्रमांक कितना होता है? उन्नीस। ये तो था पहला त्रिक, ये तो पहला त्रिक था लिथियम, सोडियम और पोटेशियम का। दूसरे त्रिक की यदि बात करें तो दूसरा त्रिक, चलिए तो आवर्त सारणी की तरफ मैं आपको लेकर चलता हूं। जैसे कि आवर्त सारणी आपके सामने है, इस आवर्त सारणी में दूसरा त्रिक बनाया गया था कहां से? ये बनाया गया था क्लोरीन ब्रोमीन आयोडीन से। ये यार यहां रही क्लोरीन ब्रोमीन आयोडीन की आप लोग यहां से फोटो देख ही रहे होंगे, ये रहे यहां से क्लोरीन ब्रोमीन और आयोडीन। ये दूसरा त्रिक था जिसमें क्लोरीन का परमाणु क्रमांक 17 होता है, ब्रोमीन का परमाणु क्रमांक 35 होता है, आयोडीन का परमाणु क्रमांक तिरपन होता है। तो ये दूसरा इसका त्रिक था। चलिए तो जो हमने वहां से त्रिक बनाए हैं इनमें लिख लेते हैं इसके बारे में। एक तो था कौन सा? क्लोरीन, एक तो क्लोरीन, एक था कौन? ब्रोमीन, और एक तीसरा कौन सा है? आयोडीन है। और साथ ही साथ दोस्तों आप इनका परमाणु क्रमांक भी ध्यान में रखें कि सर इसका परमाणु क्रमांक क्लोरीन का कितना होता है, ब्रोमीन का कितना होगा और आयोडीन का कितना होगा। क्लोरीन की बात करें तो क्लोरीन का परमाणु क्रमांक होता है कितना? सत्रह होता है। कितना होता है? सत्रह। ब्रोमीन की बात करें तो ब्रोमीन का परमाणु क्रमांक होता है कितना? पैंतीस होता है। आयोडीन की बात करें तो आयोडीन का परमाणु क्रमांक होता है कितना? तिरपन होता है। तो ये दो त्रिक हो चुके हैं, क्लोरीन ब्रोमीन आयोडीन पहला, दूसरा लिथियम सोडियम और पोटेशियम। इनका सभी का प्रतीक चिन्ह भी आपको मालूम चल गया होगा और इनका परमाणु क्रमांक भी आप लोग यहां से जान ही चुके होंगे। अब बात कर लेते हैं सर इसका तीसरा त्रिक कौन सा था। तीसरा जो त्रिक था, चलिए तो आपको वापस मैं आवर्त सारणी की तरफ लेकर चलता हूं। इसका तीसरा त्रिक था जो कहां से था, इसका जो तीसरा त्रिक था ना वो कैल्शियम थे, के, इससे था, कैल्शियम से था। कहां से था? कैल्शियम से था। कैल्शियम, स्ट्रोंशियम और बेरियम, ये रहा यहां से, यहां से बना पा रहा था इसने। तीसरा जो त्रिक बनाया था ना वो तीसरा त्रिक यहां से बनाया था इसने, ये रहा। जैसे पहला हमने पढ़ा कि लिथियम सोडियम पोटेशियम, पहला त्रिक तो ये था। दूसरा त्रिक हमने पढ़ा क्लोरीन ब्रोमीन आयोडीन, ये यहां से था। और जो तीसरा त्रिक हमने जो कुल तीन त्रिकों की बात की है उसमें तीन तीसरा जो त्रिक होगा वो यहां होगा, ये रहा कैल्शियम स्ट्रोंशियम और बेरियम। कौन सा होगा? कैल्शियम स्ट्रोंशियम और बेरियम होगा। कैल्शियम स्ट्रोंशियम और बेरियम होगा। इसी के साथ दोस्तों यदि इनका परमाणु क्रमांक मैं यदि यहां से लिखूं कैल्शियम का, स्ट्रोंशियम का और बेरियम का, वो भी आप लोगों को यहां से पता चल ही जाना चाहिए। यदि मैंने आपको यहां से पूछा कैल्शियम का परमाणु क्रमांक, तुरंत दिमाग में आना चाहिए कि सर इसका परमाणु क्रमांक होगा कितना, बीस होगा। स्ट्रोंशियम की बात करें तो स्ट्रोंशियम जो होता है, इस स्ट्रोंशियम का परमाणु क्रमांक होता है अड़तीस। कितना होता है दोस्त? अड़तीस होता है। और बेरियम की बात करें, बेरियम का परमाणु क्रमांक होता है छप्पन। कितना होता है? छप्पन होता है। तो कैल्शियम का परमाणु क्रमांक बीस होगा, स्ट्रोंशियम का परमाणु क्रमांक यहां से आ रहा था हमारे पास।
कितना? इस स्ट्रोंशियम का परमाणु क्रमांक हमारे पास आ रहा था यहां से अड़तीस, कितना आ रहा था? अड़तीस आ रहा था। और बेरियम की बात करें तो बेरियम का परमाणु क्रमांक कितना? छप्पन होता है। ये तो अड़तीस होगा स्ट्रोंशियम, और बेरियम, बेरियम की बात करें तो कितना होगा? छप्पन होगा। तो ये तीन ही त्रिक बना पा रहे थे। यदि आगामी एग्जाम में यदि इस प्रकार का यदि कहीं से आपको कुछ मटेरियल परीक्षाओं में दिया जाता है, उसको आप लोग वहां से देखने मात्र से ही बता सकते हैं कि डोबेराइनर के द्वारा कुल कितने त्रिक बनाए गए, तीन त्रिक बनाए गए। उन तीनों त्रिकों के बारे में भी पूछा जाए तो तीनों त्रिक भी आप लोग बता सकते हैं। एक तो था लिथियम, सोडियम, पोटेशियम, एक था कैल्शियम, स्ट्रॉन्शियम और बेरियम था, और एक था क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन। इस प्रकार से ये डोबेराइनर के तीन त्रिक थे। तीनों में जो आने वाले जो नौ तत्व हैं, इनका परमाणु क्रमांक और इनका प्रतीक चिन्ह और नाम इनका तीनों का आपको पता चल ही चुका होगा। चलिए साथियों आगे बढ़ते हैं। अब हम इस डोबेराइनर की एक खास बात यह थी कि जो डोबेराइनर था, इस डोबेराइनर ने उत्प्रेरक के रूप में प्लेटिनम को काम में लिया था। किसको काम में लिया था? प्लेटिनम को काम में लिया था। डोबेराइनर का एक इंपॉर्टेंट पॉइंट यह है कि डोबेराइनर ने प्लेटिनम को, डोबेराइनर ने प्लेटिनम को, प्लेटिनम सिंबल होता है पीटी, प्लेटिनम को, प्लेटिनम को उत्प्रेरक के रूप में प्रयोग किया था। किसके रूप में? उत्प्रेरक के रूप में, उत्प्रेरक, उत्प्रेरक के रूप में प्रयोग किया था, प्रयोग किया था। तब जाके यहां से हमें एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो प्लेटिनम जो होता है, इस प्लेटिनम को सबसे पहले उत्प्रेरक के रूप में किसने प्रयोग किया था? डोबेराइनर ने प्रयोग किया था। तो ये देखो यहां से एक स्पेशल तत्व हो चुका है, प्लेटिनम पीटी जो हो चुका है। तो अब देखो आपको यहां से परीक्षा में इसका परमाणु क्रमांक भी पूछा जा सकता है, किसका? पीटी का। तो जो प्लेटिनम जो होता है, इस प्लेटिनम का परमाणु क्रमांक होता है अठहत्तर। कितना होता है? अठहत्तर होता है। यहीं से आप लोग लिख लें कि पीटी का यानी प्लेटिनम का, पीटी का परमाणु क्रमांक, परमाणु क्रमांक कितना होता है दोस्त? वो होता है प्लेटिनम का परमाणु क्रमांक। प्लेटिनम का जो परमाणु क्रमांक होता है वो कितना हुआ हमारे पास, जैसे सोना चांदी, इन विशेष तत्वों, तत्वों का भी आप लोगों को पहले से ही पता होगा। और जो प्लेटिनम आता है, इस प्लेटिनम का परमाणु क्रमांक होता है कितना? अठहत्तर होता है। कितना होता है? अठहत्तर मतलब अठहत्तर होता है। जैसे सोने की बात करें तो सोने का कितना होता है? उन्यासी होता है। पारे की बात करें तो कितना होता है? अस्सी। इन तीनों को आप लोग एक ही साथ याद रख सकते हैं। काफी में भी अभी आप कहीं नोटबुक में निकला चाहते हैं तो लिख सकते हैं क्या? प्लेटिनम पीटी होगा, फिर उसके बाद एयू होगा, फिर उसके बाद एचजी होगा। जिसमें पीटी जो होता है, इस पीटी का परमाणु क्रमांक प्लेटिनम का अठहत्तर होगा। सोने का हमने जान ही लिया था इसके पिछले वीडियो में, और 79 और पारा जो होता है इस पारे का कितना होता है? 80 होता है। ये तीनों विशेष तत्व होते हैं, इस कारण कई बार एग्जाम में क्वेश्चन यहाँ से पूछा गया है और आगामी एग्जाम में भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, यहाँ से क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकता है। तो ये था डोबेराइनर के बारे में बातें कि डोबेराइनर के बारे में देखो यहाँ से हमने क्या क्या पढ़ा है डोबेराइनर के बारे में। डोबेराइनर के बारे में सबसे पहली बात हम लोगों ने यहां से देखी थी कि डोबेराइनर ने तत्वों का जो वर्गीकरण किया था उस वर्गीकरण के समय बावन तत्व थे और ये अपना जब वर्गीकरण प्रस्तुत किया था, ये वर्गीकरण प्रस्तुत किया था कब? लगभग अठारह सौ अठारह में प्रस्तुत किया था। और इस डोबेराइनर ने तत्वों का वर्गीकरण के लिए कौन सा गुण चुना? परमाणु द्रव्यमान वाला गुण चुना। और इस डोबेराइनर ने नियम प्रस्तुत किया, कौन सा नियम? त्रिक का नियम। इस डोबेराइनर ने तत्वों के परमाणु द्रव्यमान के बढ़ते क्रम में रखा और इस रखने में तीन तीन तत्वों को एक साथ रखा जिसे त्रिक या ट्राइड कहा जाता है। और इसमें जो त्रिक का नियम था वो ये था, पहले का परमाणु द्रव्यमान तीसरे का परमाणु द्रव्यमान जोड़ा, उसमें दो का भाग लगाया और दो का भाग लगाने पर जो हमारे पास तत्व आए, जो हमारे पास जो तत्व का मास आया मतलब परमाणु द्रव्यमान आया, वो किसका होगा? बी वाले का, मतलब बीच वाले का हो जाएगा। यही त्रिक का नियम था इसमें। फिर इस त्रिक के नियम में हमने देखा कि ये जो डोबेराइनर था ये अपनी लाइफ में केवल और केवल तीन त्रिक ही बना पाया था। तीन त्रिक कौन कौन से थे ये हमने जाना, lithium, sodium, potassium, calcium, strontium, barium और क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन। इसके अलावा यहां से हमने एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट यहां से देख लिया था डोबेराइनर का कि डोबेराइनर ने उत्प्रेरक के रूप में किसे प्रयोग किया था? प्लेटिनम। प्लेटिनम का परमाणु क्रमांक भी पूछा जा सकता है एग्जाम में, तो कितना होता है? अठहत्तर। सोना इसके जस्ट आगे होता है उन्यासी और पारा जो होता है कितना होता है? अस्सी होता है। अब हम दूसरे जो दूसरे नंबर का जो वैज्ञानिक आ रहा था कौन सा? न्यूलैंड आ रहा था। इस न्यूलैंड पे चर्चा करते हैं। जैसे हमने डोबेराइनर की कुछ विशेष बातों के साथ डोबेराइनर को यहां से पढ़ा है, उसी प्रकार हम लोग अब आगे पढ़ेंगे किसको? न्यूलैंड को पढ़ेंगे। तो दो नंबर पे कौन था? न्यूलैंड था। कौन सा वैज्ञानिक था? न्यूलैंड था। इसी के साथ अब हम जाने किसके बारे में, न्यूलैंड के बारे में जाने। तो न्यूलैंड जब अपना वर्गीकरण प्रस्तुत कर रहा था कब? अठारह सौ पैंसठ में। अठारह सौ पैंसठ के समय तत्वों की खोज हो चुकी थी छप्पन। कितनी हो चुकी थी? छप्पन। तो सबसे पहली बात तो न्यूलैंड की ये बनती है कि न्यूलैंड के वर्गीकरण के समय, न्यूलैंड के वर्गीकरण के समय, वर्गीकरण के समय ब्रैकेट में चाहें तो आप लिख सकते हैं अठारह सौ पैंसठ समय केवल छप्पन तत्व पर्याप्त थे या छप्पन तत्व थे। छप्पन तत्व की खोज हो चुकी थी। छप्पन तत्व थे। ये देखो आपको डायरेक्ट यहाँ से क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है दोस्त कि डोबेराइनर के समय कितने तत्व थे? बावन। न्यूलैंड के समय तत्वों की संख्या कितनी थी? छप्पन थी। कितनी थी? छप्पन थी। अब बात ये रही कि सर ये जो न्यूलैंड है, इस न्यूलैंड ने तत्वों का वर्गीकरण के लिए कौन सा गुण चुना? न्यूलैंड ने तत्वों के वर्गीकरण के लिए परमाणु द्रव्यमान को ही चुना था। किसको चुना था? परमाणु द्रव्यमान को ही चुना था। तो न्यूलैंड ने तत्वों के वर्गीकरण के लिए, न्यूलैंड ने तत्वों के वर्गीकरण के लिए, तत्वों के तत्वों के वर्गीकरण के लिए, न्यूलैंड ने तत्वों के वर्गीकरण के लिए वर्गीकरण के लिए परमाणु द्रव्यमान का गुण चुना था। कौन सा गुण चुना था? परमाणु द्रव्यमान का गुण चुना था। परमाणु द्रव्यमान का गुण चुना था। तो ये छोटे छोटे से क्वेश्चन दोस्तों यहाँ से निकल के आते हैं हमारे सामने एग्जाम में कि परमाणु द्रव्यमान के आधार पर पहला वैज्ञानिक कौन था जिसने वर्गीकरण किया था? वो तो था डोबेराइनर। दूसरा कौन आया? न्यूलैंड। इस न्यूलैंड ने भी तत्वों का वर्गीकरण किस गुण के आधार पर किया? परमाणु द्रव्यमान के आधार पर ही किया। किस गुण के आधार पर किया? परमाणु द्रव्यमान के आधार पर किया। अब इसे जो न्यूलैंड जो था, इस न्यूलैंड के नियम में और खास बात यह थी कि इस न्यूलैंड की श्रेणी जो बना रहा था, ये न्यूलैंड जो अपना वर्गीकरण प्रस्तुत किया था, वर्गीकरण किस गुण के आधार पर था? परमाणु द्रव्यमान के आधार पर था। और इसे न्यूलैंड ने जो जिस इसके पास जो छप्पन जो तत्व थे, इनको परमाणु द्रव्यमान के आधार पर अरेंज किया और एक नियम प्रस्तुत दिया, एक नियम प्रस्तुत किया इसने, अष्टक का नियम। तो परीक्षा में ये बात आप लोगों को पूछी जाती है कि अष्टक का नियम किसने दिया था? अष्टक का नियम दिया था किसने? न्यूलैंड ने। और त्रिक का नियम दिया था किसने? डोबेराइनर ने। तो न्यूलैंड ने तत्वों के वर्गीकरण के लिए, न्यूलैंड ने तत्वों के वर्गीकरण के लिए, तत्वों के वर्गीकरण के लिए, तत्वों के वर्गीकरण के लिए परमाणु द्रव्यमान का गुण चुना था। कौन सा गुण चुना था? परमाणु द्रव्यमान का गुण चुना था। और परमाणु द्रव्यमान का गुण तो चुना था, लेकिन वर्गीकरण के लिए कौन सा नियम प्रस्तुत किया था? अष्टक का नियम के लिए अष्टक का नियम दिया था। कौन सा नियम? अष्टक का नियम। अष्टक का नियम दिया दिया था। तो ऐसे छोटे छोटे से क्वेश्चन आप लोगों को जब क्वेश्चन क्वेश्चन सेट की जब हम लोग प्रैक्टिस करेंगे यहाँ से, तब इस प्रकार की क्वेश्चन आपको प्रतियोगी परीक्षाओं में जो पूछे गए हैं उसके आधार पर उन क्वेश्चनों पर हम जब प्रैक्टिस करेंगे तब हम लोग जानेंगे कि अष्टक का नियम किसने दिया था। तो आगामी एग्जाम में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, त्रिक का नियम किसने दिया था? डोबेराइनर ने। और अष्टक का नियम किसने दिया था? अष्टक का नियम दिया था दोस्तों किसने?
न्यूलैंड ने दिया था। और अष्टक का नियम, अष्टक के नियम की खानी थी क्या? अष्टक के नियम की खानी थी कि इसने जो परमाणु द्रव्यमान के आधार पर जो तत्वों को रख रहा था उसमें पहला तत्व उसके आगे आने वाला जो आठवां तत्व होता है, जैसे कि पहला तत्व एक हो गया, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात और आठ, इस प्रकार से जो तत्व रखे जा रहे थे न्यूलैंड के द्वारा, इस न्यूलैंड ने ऐसे कहा कि पहला तत्व इसके आगे आने वाला जो आठवां तत्व होता है इसके गुणों में समानता दिखाता है। तो परमाणु द्रव्यमान के आधार पर जो तत्व इसने अरेंज किए थे इसमें यह कहा कि पहला तत्व इसके आगे आने वाले आठवें तत्व के समान होता है, और इसी को कहा जाता है क्या? अष्टक का नियम कहा जाता है। क्या कहा जाता है? अष्टक का नियम कहा जाता है। तो इस अष्टक के नियम में क्या लिखेंगे हम कि न्यूलैंड ने जो अष्टक का नियम दिया था वो अष्टक का नियम क्या था? अष्टक के नियम के अनुसार, अष्टक के नियम के अनुसार, नियम के, अष्टक के नियम के अनुसार पहला तत्व, पहला तत्व आगे आने वाले, आगे आने वाले आठवें तत्व के, आठवें तत्व के गुणों में समानता प्रदर्शित करता है, गुणों में समानता, समानता प्रदर्शित करता है। क्या पर बस क्या करता है? गुणों में समानता प्रदर्शित करता है। और इसी को, इसी को अष्टक का नियम कहा जाता है। इसी को क्या कहा जाता है? इसी को अष्टक का नियम कहा जाता है। अष्टक का नियम कहा जाता है, अष्टक का नियम कहा जाता है। तो ये दोस्तों यहां से देखो इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि त्रिक का नियम किसने दिया था, अष्टक का नियम किसने दिया था। त्रिक का नियम डोबेराइनर। त्रिक के नियम में क्या था? पहला तत्व इसके आगे आने वाला जो तीसरा तत्व था परमाणु द्रव्यमान के आधार पर जो हम लोग अरेंज कर रहे थे उसमें दोनों तत्वों का परमाणु द्रव्यमान यदि हम टोटल कर लें और यदि उसका औसत निकाले तो दूसरे का परमाणु द्रव्यमान आता है। इसी के साथ आगे हम बात की न्यूलैंड के बारे में। न्यूलैंड ने कौन सा नियम दिया? अष्टक का नियम दिया। किसका नियम दिया? अष्टक का नियम दिया। और इस अष्टक के नियम में खानी क्या थी कि पहला तत्व इसके आगे आने वाले जो परमाणु द्रव्यमान के आधार पर जो हम तत्व अरेंज कर रहे थे ना, कि सबसे पहले हमने देख लिया था परमाणु द्रव्यमान का गुण चुना था, परमाणु द्रव्यमान के बढ़ते क्रम में तत्वों को रखने पर पहला तत्व इसके आगे आने वाले जो आठवां जो तत्व होता है इसके गुणों में समानता प्रदर्शित दिखाता है। इसी को कहा जाता है कौन सा नियम? अष्टक का नियम कहा जाता है।
क्या कहा जाता है? अष्टक का नियम कहा जाता है। लेकिन इसमें एक इंपॉर्टेंट बात इस न्यूलैंड की ये थी कि इस न्यूलैंड की जो न्यूलैंड ने जो अपना वर्गीकरण प्रस्तुत किया था, इस न्यूलैंड के वर्गीकरण में पहला तत्व तो हाइड्रोजन था, जबकि इसका जो अंतिम जो तत्व था वो अंतिम तत्व थोरियम था। क्या था? थोरियम था। तो यहां से लिखेंगे न्यूलैंड के वर्गीकरण में, न्यूलैंड के वर्गीकरण में, वर्गीकरण में पहला तत्व हाइड्रोजन था। पहला तत्व क्या था? हाइड्रोजन। वह अंतिम तत्व, अंतिम तत्व थोरियम था। क्या था? थोरियम था। पहला तत्व तो क्या था? हाइड्रोजन। और अंतिम तत्व पूछा जाए तो अंतिम तत्व बताइएगा क्या होता है? थोरियम होता है। देखो यहां से डायरेक्ट एग्जाम में क्वेश्चन बना सकता है एग्जामिनर कि न्यूलैंड का जो वर्गीकरण था, उस न्यूलैंड के वर्गीकरण में पहला तत्व तो कौन सा था? हाइड्रोजन। और अंतिम तत्व पूछे तो अंतिम कौन था? थोरियम था। इसी के साथ आगे हम यहां से बात करें कि जो न्यूलैंड था, इसे न्यूलैंड की और खास बात क्या थी, इस न्यूलैंड ने जो अपना वर्गीकरण जो प्रस्तुत किया था ये अष्टक का नियम वाला, इस अष्टक के नियम की तुलना संगीत के जो स्वर होते हैं सारे गामा पादानी सा, सारे गामा पादानी सा, यानी कि सा रे गा मा पा दा नी सा, ये थ, ये जो था इससे तुलना कर रहा था। इससे तुलना ऐसे कर रहा था कि देखो एक दो तीन चार पांच छह सात, ये भी वही काम हो रहा है, आठवां तत्व वो का वही आ रहा है। तो जो अष्टक का नियम जो दिया था, इस अष्टक के नियम की तुलना किससे की थी? संगीत के, संगीत के जो स्वर होते हैं सारे गामा पादानी सा, उससे तुलना की थी। एग्जाम में यहां से भी क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है कि अष्टक का नियम जो होता है वो किसके समान काम करता है? संगीत के जो स्वर होते हैं उन स्वरों के समान काम करता है। जैसे सारे गामा पादानी सा जो होता है, इसे में आठवां लेटर वही आता है जो इसका पहला था, यानी कि गुणों में क्या दिखाता था? समानता दिखाया, दिखा रहा था यहां से। तो अष्टक के नियम की तुलना, अष्टक के नियम की तुलना, अष्टक के नियम की तुलना, अष्टक के नियम की तुलना संगीत के स्वरों से की गई थी। संगीत के स्वरों से, संगीत के स्वरों से की गई थी।
की गई थी। अगली बात इसकी ये है, इसकी न्यूलैंड की, कि न्यूलैंड ने जो अपना वर्गीकरण दिया था कि इसको एक तत्व जो आगे आने वाला जो आठवां तत्व होता है इसमें गुणों में समानता थी, इस प्रकार की ये जो लागू जो फॉर्मेट था ये केवल और केवल कैल्शियम तक लागू हो पा रहा था, इसके आगे ये असफल हो पा रहा था। इसके बाद में एक तीसरा वैज्ञानिक आया, उसको भी हम यहां से कंटिन्यू करेंगे। सबसे पहले तो ऐसे लिखेंगे यहां से कि न्यूलैंड का नियम केवल और केवल कहां तक लागू हो पाया, कैल्शियम तक लागू हो पाया, जिस कैल्शियम का परमाणु क्रमांक था कितना, 20 था। अब आप तो अब तो आप लोगों को 30 तक के परमाणु क्रमांक याद हो ही चुके होंगे। ये दोस्तों आपको बार बार इस कारण मैं कह रहा हूं क्योंकि जो सारी की सारी जो आवर्त सारणी होती है उसमें जो सांसों का काम करता है आवर्त सारणी में, वो इसके एलिमेंट होते हैं, और वो भी उनमें भी यदि हम बात करें तो वो उनका परमाणु क्रमांक काम करता है। कई जगह हमें डायरेक्ट जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो परमाणु क्रमांक के आधार पर ही सोल्व होते हैं, उनमें ना तो कहीं कोई चीज हमें एक्स्ट्रा याद करनी होती है, ना ही कोई उसमें फंडा लगता है। ट्रिक वगैरह की तो बात ही मत कीजिएगा, इसमें तो आवर्त सारणी में कोई ट्रिक का काम ही नहीं है। तो जो आवर्त सारणी जो होती है उसमें तभी आपको बताया था कि यदि आवर्त सारणी को और सही शब्दों में यदि आप जानना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, तो पहले दोस्तों आप इसका परमाणु क्रमांक ध्यान में रखिएगा। 30 तक के तो आपको बताया ही बताया गया था। इसके अलावा 30 के अलावा मैंने आपको बताया था कुछ विशेष तत्वों के बारे में और बताया था कि 99 परमाणु क्रमांक किसका होता है, 100 किसका होता है, 101 किसका होता है। अब जैसे मान लो मैंने एक सौ, एक सौ एक बोला, 100 बोला, 99 बोला, तो ऑटोमेटिक दिमाग में ये फिल्म चलनी चाहिए कि यार 99 पे क्या बताया था सर ने, और ये 100 पे क्या बताया, 101 पे क्या बताया था, जिससे वो जल्दी याद हो पाएंगे। यदि आवर्त सारणी की हम लोग एक आध बार फोटो देख लेते हैं तो वो आसान सी चीजें होती हैं, दिल और दिमाग दोनों में बसी जाता है आवर्त सारणी की जो फोटो है वो। जब आवर्त सारणी की फोटो दिल दिमाग में फंस गई ना, समझ लेगा आप फिर कहीं आप रुकने वाले नहीं है उनसे जुड़ा। अब जैसे मान लो मैंने आपको यहाँ कैल्शियम बोला तो कैल्शियम की ऑटोमेटिक फीलिंग आनी चाहिए कि कैल्शियम होता है कितने नंबर पे, 20 नंबर पे होता है। तो यहां से हम लिख रहे थे कि न्यूलैंड का अष्टक नियम केवल और केवल कहां तक लागू हो पाया, कैल्शियम तक लागू हो पाया। न्यूलैंड का अष्टक नियम, न्यूलैंड का अष्टक नियम, न्यूलैंड का अष्टक नियम कैल्शियम तक, न्यूलैंड का अष्टक नियम कहां तक लागू हो पाया, न्यूलैंड का अष्टक नियम कैल्शियम तक लागू हो पाया, तक लागू हो पाया, कैल्शियम तक लागू हो पाया। कहां तक लागू हो पाया, कैल्शियम तक लागू हो पाया। तो ये भी दोस्तों इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट है, यहां से भी हमें एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है ना। चलिए तो आगे हम बात करते हैं किसकी, कि तीसरे नंबर पे जो वैज्ञानिक था कौन सा था? वो मेंडलीफ था। कौन सा था? मेंडलीफ। जैसे कि हमने शुरुआत में ऐसे जाना था कि इस आवर्त सारणी के वर्गीकरण के पीछे तीन आदमियों का हाथ, चार आदमियों का हाथ होता है। वो चार आपके सामने लिखे गए हैं। पहला था कौन? डोबेराइनर। इस डोबेराइनर की खास कौन कौन सी बातें थी उसको हमने जाना कि इसने तत्वों का वर्गीकरण परमाणु द्रव्यमान के आधार पर किया। न्यूलैंड ने भी तत्वों का वर्गीकरण परमाणु द्रव्यमान के आधार पर किया। अब बात करते हैं किसकी? मेंडलीफ की बात करते हैं कि मेंडलीफ किस प्रकार से अपना रोल अदा किया था यहां से इस आवर्त सारणी में। तो अब तीसरे नंबर पर हम पढ़ने वाले हैं किसको दोस्त? मेंडलीफ को पढ़ेंगे। चलिए तो देखते हैं कि मेंडलीफ का लफड़ा यहां से क्या है। और दोस्तों ये आवर्त सारणी के जितने भी पार्ट्स हैं इन सभी पार्ट्सों में आप कंटिन्यू रह के पूरे ध्यान के साथ सारी चीजों को यहां से सोच विचार करें, जिससे टॉपिक और आसान बन जाता है। बाकी आप यदि साइंस बैकग्राउंड से भी नहीं हो तब भी मैंने इतनी आसान शब्दों में बताने का प्रयास किया आवर्त सारणी को कि वो आपके रोम रोम में बस चुकी होगी। तो अब तो आगामी एग्जाम जैसे रेलवे के बहुत सारे पेपर लगने वाले हैं, उनमें आपको थोक के भाव से यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तब हमें रोना नहीं पड़ेगा। वहां जैसे परीक्षा लगेगी तो एक एक इस आवर्त सारणी में जो क्वेश्चन होंगे वो सबसे ज्यादा आपकी परसेंटेज के दौरान वहां से मिलेंगे। जैसे group d हो गई, उस group d में 25 नंबर की साइंस पूछी जाएगी आपको। उस 25 में पिछले यदि पेपरों को यदि हम देखें, आप लोग प्रैक्टिस भी करते होंगे तो आपको अनुमान हो ही चुका होगा कि यहां से भर भर के हमें एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो सारे पार्ट्स को आप पूरे ध्यान के साथ और अपनी जो पूरा जो ध्यान है पूरे ध्यान के साथ यदि इस पूरे वीडियो के एंड तक हम बने रहते हैं तो सारी चीजें हम सीख ही लेते हैं। चले दोस्तों तीन नंबर पे हम लोग यहां से पढ़ते हैं किसको? तीन नंबर पे पढ़ते हैं किसको? मेंडलीफ को पढ़ते हैं। किसको पढ़ते हैं? मेंडलीफ ने। पहली बात तो मेंडलीफ की यह होगी कि मेंडलीफ ने जब आवर्ती वर्गीकरण प्रस्तुत किया तब सन थी अठारह सौ उनहत्तर और इस मेंडलीफ के समय तत्वों की खोज हो चुकी थी कितनी? तिरसठ हो चुकी थी। तो सबसे पहले तो इसका पॉइंट यही बनता है, मेंडलीफ के वर्गीकरण के समय, मेंडलीफ के वर्गीकरण के समय, मेंडलीफ के वर्गीकरण के समय, मेंडलीफ के वर्गीकरण के समय मतलब समय कौन सा था? अठारह सौ उनहत्तर में, अठारह सौ उनहत्तर में तिरसठ तत्वों की खोज हो चुकी थी। तिरसठ तत्वों की, तिरसठ तत्वों की खोज हो चुकी थी, खोज हो चुकी थी। कितने तत्वों की खोज हो चुकी थी? तिरसठ तत्वों की खोज हो चुकी थी। एग्जाम में यदि पिछले पेपरों के आधार पर यदि आप देखें तो यहां से बहुत सी एग्जाम में आपको डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा गया है ये दोस्त कि मेंडलीफ जो था, इस मेंडलीफ के वर्गीकरण के समय केवल और केवल कितने तत्व प्रेजेंट थे आवर्त सारणी में? केवल और केवल उस समय तत्वों की संख्या थी कितनी? तिरसठ तत्वों की संख्या थी। कितने थे वो तत्व? तिरसठ तत्व थे। इसी के साथ आगे बात करें इसके सन से कि इसके समय समय चल रहा था कितना? अठारह सौ में, यानी कि आपको डायरेक्ट ऐसे भी क्वेश्चन यहां से किया जा सकता है कि अठारह सौ गुणंतर थे, अठारह सौ गुणंतर जो सन थी उसमें केवल और केवल कितने तत्व आ चुके थे हमारे पास। तो इस मेंडलीफ ने अपना वर्गीकरण जब चालू किया था, जब वर्गीकरण करना शुरू किया अठारह सौ गुणंतर सन थी, उसमें केवल और केवल कितने तत्व खोजे जा चुके थे, तिरसठ तत्व खोजे जा चुके थे। इसके अलावा अगला इंपॉर्टेंट पॉइंट इसका यह है कि मेंडलीफ ने तत्वों का वर्गीकरण किस गुण के आधार पर किया। जैसे हमने पीछे पढ़ते हुए आ रहे हैं डोबेराइनर, डोबेराइनर ने भी तत्वों का वर्गीकरण किसके आधार पर किया, परमाणु द्रव्यमान के आधार पर किया। न्यूलैंड ने भी परमाणु द्रव्यमान के आधार पर किया, लेकिन इसे मेंडलीफ ने भी परमाणु द्रव्यमान के आधार पर ही गुण वर्गीकरण किया था तत्वों का। इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों कि मेंडलीफ ने मेंडलीफ ने तत्वों का वर्गीकरण, तत्वों के वर्गीकरण के लिए, तत्वों के वर्गीकरण के लिए, तत्वों के वर्गीकरण के लिए परमाणु द्रव्यमान को चुना था। किसको चुना था? परमाणु द्रव्यमान के गुण को चुना था। परमाणु द्रव्यमान के गुण को गुण को चुना था, परमाणु द्रव्यमान के गुण को चुना था। ये दोस्तों इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जैसे हम बात करें डोबेराइनर की, तो डोबेराइनर पहला वैज्ञानिक था जो तत्वों का वर्गीकरण करना शुरू कर रहा था। और वर्गीकरण की आवश्यकता क्यों पड़ रही थी? क्योंकि जो अलग अलग जो तत्व नए नए जो खोजे जा रहे थे उनको ध्यान रखना थोड़ी कठिनाई, थोड़ी मुश्किलात हो रही थी, तो उनको उनके बारे में जानने के लिए समान गुण वाले जो तत्व थे उनको एक साइड में रखा जा रहा था और जो अलग अलग जो गुण वाले थे उनको एक तरफ रखा जा रहा था। तो वर्गीकरण के लिए सबसे पहले आगे आया था कौन सा? डोबेराइनर। डोबेराइनर ने त्रिक का नियम दिया, क्या था उसमें सारी चीजें आप लोग यहां से पढ़ ही लिया है। फिर हमने न्यूलैंड के बारे में जाना कि न्यूलैंड ने भी तत्वों का वर्गीकरण परमाणु द्रव्यमान ही चुना था, और मेंडलीफ जो है इस मेंडलीफ ने भी तत्वों के वर्गीकरण के लिए कौन सा गुण चुना था दोस्त? वो चुना था परमाणु द्रव्यमान। कौन सा चुना था? परमाणु द्रव्यमान। और इस न्यू इस मेंडलीफ ने एक नियम प्रस्तुत किया था, वो था कौन सा? आवर्ती नियम। कौन सा नियम था? आवर्ती नियम था। मेंडलीफ के द्वारा, मेंडलीफ ने तत्वों के वर्गीकरण के लिए, तत्वों के वर्गीकरण के लिए, तत्वों के वर्गीकरण के लिए आवर्ती नियम प्रस्तुत किया था। कौन सा नियम प्रस्तुत किया था? आवर्ती नियम, आवर्ती नियम प्रस्तुत किया था।
कौन सा नियम प्रस्तुत किया था? आवर्ती नियम प्रस्तुत किया था। अब आवर्ती नियम क्या था देखो, हमने ऐसे पढ़ा कि डोबेराइनर ने त्रिक दिया, न्यूलैंड ने अष्टक का नियम दिया था, और अब दे रहा है कौन सा नियम? आवर्ती नियम। और इस आवर्ती नियम के अनुसार तत्वों के भौतिक और रासायनिक जो गुण होते हैं वो परमाणु द्रव्यमान के आवर्ती फलन होते हैं। इसने किसने? मेंडलीफ ने तत्वों का जो वर्गीकरण कर रहा था वो उस वर्गीकरण में तत्वों को परमाणु द्रव्यमान के बढ़ते क्रम में रख रहा था। किस क्रम में? परमाणु द्रव्यमान के बढ़ते क्रम में रख रहा था। और बढ़ते क्रम के आधार पर सबसे पहले तो बढ़ते क्रम के बारे में देख लेते हैं हम कि मेंडलीफ ने तत्वों को, मेंडलीफ ने तत्वों को, मेंडलीफ ने तत्वों को परमाणु द्रव्यमान के बढ़ते क्रम में रखा। परमाणु द्रव्यमान के, परमाणु द्रव्यमान के बढ़ते क्रम में रखा, बढ़ते क्रम में रखा। अब परमाणु द्रव्यमान के बढ़ते क्रम में सर कैसे कि जैसे किसी परमाणु, किसी भी तत्व का परमाणु द्रव्यमान यदि कम है उसको पहले रखा, फिर इससे ज्यादा वाले को आगे रखा, फिर इससे ज्यादा वाले को इससे आगे रखा, ऐसे बढ़ता हुआ चला जा रहा था। मतलब परमाणु द्रव्यमान के आरोही क्रम में व्यवस्थित किया था। किसको? तत्वों को परमाणु द्रव्यमान के आरोही क्रम में व्यवस्थित किया था। किसने? किसने व्यवस्थित करने का प्रयास किया था? मेंडलीफ ने व्यवस्थित किया था। और मेंडलीफ ने तत्वों के वर्गीकरण के लिए कौन सा नियम दिया? आवर्ती नियम। और ये जो आवर्ती नियम है, ये आवर्ती नियम का काम क्या है? देखो आवर्ती नियम जो है वो आवर्ती नियम मैंने आपको क्या बताया कि तत्वों का जो आवर्ती जो नियम था वो आवर्ती नियम ये था कि किसी भी तत्व का भौतिक और रासायनिक गुण उसके परमाणु द्रव्यमान के आवर्ती फलन होता है, मतलब उसके अनुसार होता है। तो यह भी इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और पिछले यदि पेपरों के बारे में हम चर्चा करें यहां से, तो पिछली परीक्षाओं में आपको हूबहू इस नियम के बारे में पूछा गया है कि आवर्ती नियम किसने प्रस्तुत किया, आवर्ती नियम के आधार पर तत्वों के भौतिक और रासायनिक गुण खाली स्थान किसके अनुरूप होते हैं, किसके अनुसार होते हैं, किसके आवर्ती फलन होते हैं, को तो कुछ इस प्रकार की छोटी छोटी सी बातें आप लोगों को यहाँ से पूछी जाती हैं। तो तत्वों का जो आवर्ती जो नियम था, ये आवर्ती नियम किसने दिया था? मेंडलीफ ने दिया था। और इस आवर्ती नियम में क्या था? इस नियम के अनुसार, इस नियम के अनुसार, इस नियम के अनुसार तत्वों के, इस नियम के अनुसार तत्वों के, तत्वों के भौतिक और रासायनिक गुण, तत्वों के भौतिक व रासायनिक, तत्वों के भौतिक व रासायनिक गुण परमाणु द्रव्यमान के, परमाणु द्रव्यमान के परमाणु द्रव्यमान के आवर्ती फलन होते हैं। डिक्टो दोस्तों परीक्षाओं में क्वेश्चन पूछा जाता है यहां से, तो इसको पूरे ध्यान के साथ आप लोग यहां से देखें कि आवर्ती नियम था क्या। इस नियम के अनुसार तत्वों के भौतिक और रासायनिक गुण किसके अनुरूप होते हैं, किसके आवर्ती फलन होते हैं, परमाणु द्रव्यमान के आवर्ती फलन होते हैं, परमाणु द्रव्यमान के आवर्ती फलन होते हैं, आवर्ती फलन होते हैं। तो ये था इसका नियम। अब देखो त्रिक का नियम, अष्टक का नियम और आवर्ती नियम, इन तीनों नियमों के बारे में आप लोग जान चुके हैं कि त्रिक का नियम में क्या सिस्टम था, क्या चीजें थी जो हमें यहाँ से याद रखनी चाहिए थी, जो कि परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट थी। फिर न्यूलैंड के बारे में अष्टक नियम जो दिया था उसके बारे में हमने पढ़ा, और अब हमने किसके बारे में पढ़ा, मेंडलीफ के बारे में पढ़ा कि मेंडलीफ ने तत्वों का कौन सा नियम दिया था, आवर्ती नियम। और इस आवर्ती नियम में था क्या, तत्वों के भौतिक और रासायनिक गुण परमाणु द्रव्यमान के आवर्ती फलन थे। लेकिन इस मेंडलीफ का किस्सा यहीं खत्म नहीं हुआ, इस मेंडलीफ ने आगे और प्रयास किया। इस मेंडलीफ ने आवर्त सारणी के लिए दो नई चीजें यहां से दी। इसके समय तिरसठ जो तत्व थे, इन तिरसठ तत्वों को अरेंज करने के लिए इसने दो नई बातों को आवर्त सारणी में अपने परिभाषित किया इसने। और वो दोनों चीजें क्या थी, इस मेंडलीफ ने वर्ग और आवर्त की खोज की थी। मेंडलीफ ने सर्वप्रथम मेंडलीफ ने सर्वप्रथम सर्वप्रथम वर्ग व आवर्त की खोज की थी, वर्ग व आवर्त की खोज की थी, आवर्त की खोज की थी। अब सर ये वर्ग और आवर्त क्या है? जो आवर्त सारणी के यदि बारे में यदि हम देखें तो वर्ग और जो आवर्त होता है, इस आवर्त की खोज तो किसने की थी, मेंडलीफ ने की थी, वर्ग व आवर्त की खोज की खोज की। यदि कुछ इस प्रकार की चीजें आपको पूछी जाती हैं कि सबसे पहले आवर्त और वर्ग की खोज किसने की थी, वो की थी किसने, मेंडलीफ ने की थी। अब बात यह रही कि वर्ग क्या होता है, वर्ग जो होता है इसी वर्ग को कहा जाता है समन्वय। क्या कहा जाता है, समन्वय कहा जाता है। क्या कहा जाता है, समन्वय कहा जाता है। इसके अलावा यदि वर्ग की यदि हम और बात करें तो जो वर्ग होता है इस वर्ग को हम लोग और क्या कहते हैं, ग्रुप कहते हैं। क्या कहते हैं, ग्रुप कहा जाता है, ग्रुप कहा जाता है। और आवर्त की बात करें तो जो आवर्त जो होता है इसी आवर्त को आवधिक भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है, आवधिक, आवधिक भी कहा जाता है। या आप लोग ऐसे समझिएगा कि वर्ग जो होता है इसे वर्ग में जो वर्टिकल जो कॉलम आते हैं, वर्टिकल कॉलम का मतलब आवर्त सारणी में कुछ इस प्रकार के हमें जो डब्बे दिखाई देते हैं, जो वर्टिकल जो कॉलम होते हैं, इन कॉलमों को तो कहते हैं वर्ग समन्वय या क्या कहते हैं, ग्रुप कहते हैं। और आवर्त की बात करें तो जो हॉरिजॉन्टल जो आपके पास जो आपके पास जो पंक्तियां दिखती हैं, मतलब इस प्रकार की जो आड़ी जो पंक्तियां दिखाई देती हैं, इन आड़ी पंक्तियों को कहते हैं दोस्त क्या, आवर्त कहते हैं। तो आवर्त कह दे, आवधिक कह दे, हॉरिजॉन्टल लाइन कह दे तो ये होगा, वर्ग कह दे, समूह कह दे, ग्रुप कह दे, या और क्या कह दे इसको वर्टिकल कॉलम कह दे, तो सारी चीजें वो वाली होंगी। अब सर ये क्या होगा, ये क्या होगा, जैसे कि हम आवर्त सारणी की तरफ चले यहां से, तो आवर्त सारणी में देखो दो चीजें आप लोग यहां से देख रहे होंगे। एक तो आवर्त सारणी में ये देखो यहां से इस प्रकार से डब्बे आपको दिखाई दे रहे होंगे, ये वाले डब्बे आप लोग यहां से देख रहे होंगे इस प्रकार के। तो ये जो डब्बे होते हैं इन डब्बों को कहा जाता है क्या, वर्ग। यानी कि आवर्त सारणी में जो खड़ी जो लाइनें होती हैं इन खड़ी लाइनों को क्या कहा जाता है, वर्ग कहा जाता है। और आवर्त की बात करें तो आवर्त सारणी में जो इस प्रकार की जो आड़ी पड़ी हुई जो लाइनें हैं देख रहे होंगे आप यहां से देख पा रहे होंगे आसानी से। तो इस प्रकार की जो लाइनें होती हैं आड़ी लाइनें, ये आड़ी लाइनें दर्शाती हैं किसको, आवर्त को दर्शाती हैं। किसको दर्शाती हैं, आवर्त को दर्शाती हैं। तो बात ये हमें एग्जाम में पूछी जाती है यहां से कि मेंडलीफ के समय टोटल वर्ग कितने थे और टोटल आवर्त कितने थे। चलिए इसकी बात तो हम यहां से देख ही लिए, तो ये तो क्या है, वर्ग है। क्या है, वर्ग। ये क्या है, हॉरिजॉन्टल जो लाइन है वो क्या है, आवर्त। जो वर्टिकल जो कॉलम है उनको क्या कहते हैं, वर्ग कहा जाता है। इसके अलावा जो आवर्त जो होते हैं इन आवर्त को पीरियड भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है, पीरियड भी कहा जाता है। और आगे बात करें कि इस मेंडलीफ की आवर्त सारणी में टोटल वर्ग और टोटल आवर्त की संख्या कितनी थी, तो मेंडलीफ की जो आवर्त सारणी थी, मेंडलीफ की आवर्त सारणी में, मेंडलीफ की आवर्त सारणी में, मेंडलीफ की आवर्त सारणी में कुल वर्ग, कुल वर्ग और कुल आवर्त, कुल आवर्त की बातें की जाएं तो वर्ग तो कौन सा था, इस प्रकार की जो लाइनें थी वो तो क्या था, वर्ग था। इस प्रकार की लाइनें क्या थी दोस्त, वर्ग थी। आवर्त की बात करें तो इस प्रकार की जो लाइनें हमें दिखाई देती हैं उनको क्या कहा जाता है, आवर्त कहा जाता है। और मेंडलीफ के समय जो तिरसठ जो तत्व थे वो इन्हीं दो प्रकार के डब्बों में अरेंज किए गए थे, जिसमें वर्ग की संख्या तो थी कितनी, नौ, और आवर्त की संख्या थी कितनी, सात। लेकिन दोस्तों ध्यान में रखना, यदि एग्जाम में हमें ऐसे पूछा जाए ना कि मेंडलीफ की आवर्त सारणी में, मेंडलीफ की आवर्त सारणी में, मेंडलीफ की आवर्त सारणी में टोटल और वर्ग कितने होते हैं, तभी आपको बताना है नौ और सात। और यदि आज जो हम आवर्त सारणी की फोटो देखते हैं ना, वो आधुनिक आवर्त सारणी कहलाती है। तो इसके बारे में पूछा जाए, मेंडलीफ दिया जाए आपको ऑप्शन में, तो मेंडलीफ दिया जाए आपको क्वेश्चन में, तब जाके आप लोगों को नौ और सात बताने होंगे कि मेंडलीफ की आवर्त सारणी में कुल वर्ग थे कितने, नौ, और कुल आवर्त की संख्या थी कितनी? सात। वर्ग और आवर्त को आप समझ पाए होंगे। इसी के साथ आवर्त सारणी का जो जन्मदाता है वो जन्मदाता किसी को कहा जाता है, इस मेंडलीफ को ही कहा जाता है। ये बाकी अन्य वैज्ञानिकों की तुलना में यदि देखें तो एक नया काम था, इसी के आधार पर आवर्त सारणी का जन्मदाता या जनक किसे कहते हैं? मेंडलीफ को कहते हैं। लेकिन जो आज हम आवर्त सारणी पढ़ते हैं ना, वो जो चौथा जो वैज्ञानिक बच गया उसकी देन है वो। तो ऐसे पूछा जाए ना, जो आवर्त सारणी जो है, आवर्त सारणी किसने बनाई? वो बनाई थी किसने? मेंडलीफ ने बनाई थी, ये वर्ग और आवर्त के आधार पर। तो ध्यान में रखिए, आवर्त सारणी का पिता किसे कहते हैं? आवर्त सारणी का, आवर्त सारणी का जनक, आवर्त सारणी का जनक मेंडलीफ को कहा जाता है। किसको कहा जाता है? मेंडलीफ को कहा, मेंडलीफ को कहा जाता है। किसको कहा जाता है दोस्तों? मेंडलीफ को कहा जाता है। इसी प्रकार दोस्तों आज के इस सेशन में हमने तीन वैज्ञानिकों को पढ़ लिया है कि डोबेराइनर, न्यूलैंड, मेंडलीफ और मेंडलीफ। इसी प्रकार इसके अगले वीडियो में हम लोग जाने जानेंगे जो चौथा वैज्ञानिक हम लोगों ने यहाँ से छोड़ दिया है, जिसका नाम है क्या? मोजले। इसके बारे में कुछ विशेष बातें जैसे डोबेराइनर, न्यूलैंड, मेंडलीफ के बारे में हमने इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंटों को यहाँ से देखा है। उसी प्रकार इसके अगले वीडियो में दोस्तों हम जानेंगे किसके बारे में, मोजले के बारे में जानेंगे। और उम्मीद करता हूं दोस्तों आज का सेशन आपके लिए बहुत बेहतर रहा होगा और बहुत सारी चीजें आप लोगों को यहां से सीखने को मिलेंगी। और इसी प्रकार दोस्तों आप अपनी लर्निंग को कंटिन्यू रखें। फिर मुलाकात होती है आपसे इसके अगले वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद।